नमस्कार आप सभी को। और ये जो गुरु का जो गोचर हो रहा है Taurus राशि में, उसका सेकंड पार्ट है। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं हम तुला लग्न से। पिछले वाले वीडियो में हमने आ, कन्या लग्न की बात की थी, अब ये तुला लग्न की हम बात करते हैं। तुला लग्न वालों के लिए गुरु का गोचर उनके अष्टम भाव से हो रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे ही एक तारीख को आएगा और इनको कुछ ना कुछ रिजल्ट बिल्कुल फटाफट से दिखेंगे, क्योंकि अष्टम भाव जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन को दिखाता है। स्पेशली उन लोगों को दिखेंगे जिनकी महादशा चल रही है, अंतरदशा चल रही है, या जिनका कोई भी प्लेनेट जो है वो गुरु के नक्षत्र में बैठा है, तो भी इसके इस गोचर के इम्पैक्ट इनकी लाइफ में आएंगे। फैमिली से रिलेटेड कोई ना कोई ट्रांसफॉर्मेशन आ सकते हैं, फैमिली के अंदर कुछ मेजर चेंजेस यहाँ पे दिख रहे हैं, प्रॉपर्टीज़ के अंदर चेंजेस दिख रहे हैं, कुछ ना कुछ सेपरेशन भी यहाँ पे हो सकता है फैमिली से, या पुराना कोई बहुत लंबा वाद विवाद चल रहा है फैमिली का, तो यहाँ पे इस टाइम पे ये तेरह महीने के अंदर वो जो मतलब चीज़ें हैं वो सॉर्टेड भी हो सकती है आपकी। और यहाँ पे अगर कोई फॉरेन से अगर किसी का कुछ इनकम सोर्स है या काम है, तो ये समय बहुत अच्छा है। फॉरेन इनकम आपके घर के अंदर आएगी, फॉरेन करेंसी आपके घर के अंदर जरूर से आएगी अगर फॉरेन का कोई लिंक बन रहा है तो। और अगर आप कोई फॉरेन में काम सेटअप करना चाहते हैं तुला लग्न वाले, तो ये समय आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा, बहुत पॉजिटिव रहेगा, तो आप कर सकते हैं। कोई पुरानी आप कोई आ, कोई आपके ऐसे रिसोर्सेज, कोई आपकी ऐसी एफडीज, कोई डिपॉजिट कुछ है अगर, तो यहाँ पे उसके अंदर भी आप कोई ना कोई एक्शन जरूर करेंगे, वहाँ पे भी आपकी एनर्जी जाएगी। कोई गोल्ड को लेकर, कोई एफडीज को लेके, पुरानी पैतृक संपत्ति को लेकर यहाँ पे आप लोगों की एनर्जीज जाएगी। और यहाँ पर क्योंकि गुरु आपके एट्थ हाउस में आ रहा है, तो हो सकता है आप ज्योतिष, वास्तु या और अल्टरनेटिव हीलिंग्स की तरफ आपका इंटरेस्ट बहुत बढ़ जाए। हो सकता है आपको कुछ ऐसे गुरु मिल जाए जो आपको इस तरफ आपका इंटरेस्ट लेकर जाएं, और ये बहुत सडन तरीके से होगा, बहुत रहस्यमय तरीके से होगा। हो सकता है इस वक्त आप कुछ ऐसे गुप्त स्थानों की यात्राएं करें, आप कोई देवी के मंदिरों में जाएं, आप कोई ऐसे मंदिरों में जाएं जो काफ़ी डीप अंदर गुफाओं के अंदर हैं, ऐसी भी ऐसी चीज़ें भी हो सकती है। आप कोई साधना स्टार्ट कर दें, ये भी हो सकता है जो आप बहुत समय से सोच रहे थे और कर नहीं पा रहे थे, तो ये गुरु आपका यहाँ पे ये भी चीज़ें करा सकता है। अगर गुरु यहाँ पे नेगेटिव है तो हो सकता है सडन आपका कोई फैमिली से ब्रेक हो जाए, फैमिली के अंदर किसी की डेथ, कोई बहुत ओल्ड अगर कोई इंसान आपके घर में है, वृद्ध इंसान है, तो उनको भी मुक्ति मिल जाए, ये समय वो भी दिखाता है। फैमिली गेट टुगेदर यहाँ पे होना, फैमिली का एक साथ मिलके भोजन करना, कोई फाइनल राइट्स जो होते हैं जैसे मृत्यु के बाद में जो चीज़ें होती है वो यहाँ पे हो सकती है। ये सारी चीज़ें अष्टम भाव को आपके एक्टिव कर रही है। आप कोई डीप रिसर्च वर्क में भी जा सकते हैं और सबसे अच्छा आपके लिए ये है, अगर इस गोचर को आपको पॉजिटिव करना है तो आप अगर हो सके तो किसी साधना को पकड़ें, कोई मंत्र करना आप चालू करें जो लॉन्ग टर्म चले, या कोई रिसर्च वर्क में अगर आप एनर्जी डालें तो बहुत अच्छा टाइम है। यहाँ पे हो सकता है आप कोई फाइनेंस से रिलेटेड कोई चीज़ों का, कोई शेयर मार्केट या और भी कोई चीज़ें जो हो, गोल्ड से रिलेटेड चीज़ें हो, माइन से रिलेटेड चीज़ें हो, यहाँ पे आप फाइनेंस की कुछ रिसर्च वर्क करें। ये टाइम आपके लिए बहुत अच्छा है। इन्वेस्ट करेंगे आप, री इन्वेस्ट करेंगे, अपने पार्टनर के साथ में मिलकर भी आप यहाँ पे कुछ ना कुछ नए इन्वेस्टमेंट फाइनेंस रिलेटेड करेंगे और आपके लिए वो पॉजिटिव रहेगा। अब हम बात करते हैं स्कॉर्पियो लगन वालों के लिए। तो वृश्चिक लगन वालों के लिए ये गुरु का गोचर जो है वो सप्तम भाव से हो रहा है। तो जो लोग बहुत समय से आ, शादी के लिए सोच रहे हैं, शादी का उनका नहीं बैठ रहा है, तो ये बहुत पॉजिटिव टाइम है रिलेशनशिप के लिए, मैरिज के लिए। ऑल्दो अभी आपके पास में तेरह महीने आपका जो सोशल सर्किल है वो बहुत बढ़ने वाला है। आपके सोशल सर्किल में बहुत नए नए लोग आएंगे और ऐसे लोग आएंगे जो बहुत संपन्न लोग होंगे, बहुत प्रॉस्पेरिटी जिन लोगों के पास में होगी, वो आपके पास में कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ भी लेकर आएंगे जो आपके लिए भी बहुत फ्रूटफुल रहे। क्योंकि Taurus राशि में हो रहा है, सप्तम भाव है, तो आपके पास में ऐसे कनेक्शंस बैठेंगे। आप हो सकता है ऐसे प्लेटफॉर्म्स पे जाएं, ऐसी कम्युनिटी को आप सुने, ऐसे पॉडकास्ट सुने जहां पे फाइनेंस की बातें बहुत ज़्यादा हो रही हो। ये चीज़ें भी आपके साथ में होता है। अगर आप सोशल मीडिया से कनेक्टेड है तो हो सकता है आपको कुछ फाइनेंस से रिलेटेड चीज़ों पे आपको बुलाया जाए, आपकी कुछ राय ली जाए, या फिर अगर आप नहीं हैं तो आप ऐसी सब चीज़ों को सुन रहे होंगे। सोशल गैदरिंग के लिए ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है। काफ़ी अच्छे लोग मिलेंगे आपको, काफ़ी ऐसे लोग भी मिल सकते हैं जो आपको फाइनेंस की कुछ ऐसे टिप्स बता जाएं जो आने वाले समय में के लिए आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल हो। आपकी यात्राएं होंगी बहुत सारी, लेकिन ये सारी यात्राएं आपकी कमर्शियल ट्रैवलिंग्स को दिखा रही है। आपके फाइनेंस में उससे बढ़ोतरी होगी। आप जितना ट्रैवल करेंगे आपका फाइनेंस उतना ज़्यादा अच्छा होता चला जाएगा। ओवरऑल ये जो ट्रांजिट सप्तम भाव में से जो गुरु का हो रहा है आप लोगों के लिए काफ़ी पॉजिटिव ही मैं इसको मानूंगी। अगर यहाँ पर आपकी एज ज़्यादा है या आप कोई डायबिटीज़ अगर आपको है, कोई और आपको हर्निया की प्रॉब्लम है, आपको फैट के इश्यूज रहते हैं, लीवर का इश्यूज हैं, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, क्योंकि सप्तम भाव मारक स्थान भी है। तो हो सकता है आपकी एनर्जी इन सब बीमारियों को ठीक करने में जाए और जिसकी वजह से आपका फियर भी बढ़े। तो डरने वाली बात नहीं है। यहाँ पे जितना हो सके आप विष्णु सहस्त्रनाम जरूर से सुने, या फिर विष्णु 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 की चैंटिंग जितना आप कर सकते हैं इस टाइम पर आप करें, आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। मीठी चीज़ का दान आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। आप पीली चीज़ गुरुवार के दिन जरूर से दान करें, क्योंकि सप्तम भाव में से गुरु अगर नेगेटिव है बर्थ चार्ट के अंदर तो ये मारक को चीज़ों को भी दिखाता है। हो सकता है आपको कुछ ऐसी चीज़ों के कारण आपको कुछ लंबा डॉक्टर कोई बेड रेस्ट बोलते हैं, इस तरीके की चीज़ें भी आ सकती है, या आपके पार्टनर, आपका हस्बैंड, आपके स्पाउस को ये सब चीज़ें हो सकती है, क्योंकि सप्तम भाव मारक भी है। या हो सकता है आप नहीं कर रहे ये सारी चीज़ें तो आपके पार्टनर जो है वो कमर्शियल एक्टिविटीज़ में उनका इन्वॉल्वमेंट बढ़ जाए, उनकी ट्रैवलिंग बहुत हो, कमर्शियल ट्रैवलिंग्स उनकी यहाँ पर बहुत हो सकती है। तो दोनों चीज़ें हैं, ये डिपेंड करता है चार्ट के ऊपर भी। अब हम बात करते हैं धनु लग्न वालों के लिए, सेजिटेरियस। धनु लग्न वालों के लिए गुरु का गोचर उनके सिक्स्थ हाउस से हो रहा है और लग्न का स्वामी यहाँ पे छठे घर में जा रहा है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट इनको अपना डेली रूटीन पे बिल्कुल माइंडफुल रहना है, उसको बिल्कुल भी ऊक चूक नहीं करना, उसमें लापरवाही नहीं बरतनी है, क्योंकि लग्न का मालिक छठे घर में जा रहा है। लग्न का मालिक छठे घर में जाता है तो ये डिजीज को भी दिखाता है। अगर ये अपने डेली रूटीन, अपनी हैबिट्स, अपने ईटिंग पैटर्न को अगर सही नहीं रखेंगे तो इनको कोई बड़ी बीमारी यहाँ पे पेट से संबंधित, लीवर, फैट, इससे संबंधित, इवन डायबिटीज भी यहाँ पे इनको डिटेक्ट हो सकती है। तो डेली रूटीन इनको बहुत अच्छा रखना है। ऑल्दो यहाँ पर गुरु इनके पैसे के अंदर वृद्धि करेगा, इनकी जो इनकम सोर्सेज बढ़ाएगा, क्योंकि यहाँ से दसवीं पे भी दृष्टि है पंचम भाव, पंचम की मतलब पांचवी दृष्टि दसवें भाव पर है और नौवीं दृष्टि सेकंड हाउस पे है। तो second house family, finance, food, कुटुंब, बोलना, ये सब चीज़ों पे गुरु की अमृत की दृष्टि पड़ेगी, बहुत अच्छा रहेगा। ऑल्दो वो नीच की दृष्टि है, लेकिन फिर भी यहाँ पे उनकी जो सेविंग्स है वो यहाँ पे बढ़ेंगी। और आप जितना हो सके नई एस I Ps करवाना, गोल्ड खरीदने का ये आप लोगों के लिए अच्छा समय है। हो सकता है आप कोई गोल्ड रख के अपना लोन ले, या अगर आपने गोल्ड रख रखा है कहीं पर भी लोन पे, तो ये समय आप जो तेरह महीने आपका गोल्ड जो है वो आप बैंक से या जहाँ पे भी जो भी इंस्टीट्यूट पे रखा है वो आपका छूट जाए वहाँ से, ये भी हो सकता है। दोनों चीज़ें में से कोई भी चीज़ हो सकती है, लेकिन होगी जरूर। और अगर आप घर को लेकर भी कोई अगर लोन लेना चाहते हैं, क्योंकि गुरु आपके चौथे भाव का भी मालिक है, तो लोन अगर आप घर को लेकर, प्रॉपर्टी को लेके, व्हीकल को लेके अगर लेना चाहते हैं तो वो भी पॉजिटिव टाइम है। हो सकता है मदर की हेल्थ को लेकर भी आपका हॉस्पिटल में आना जाना चालू हो जाए, या फादर की हेल्थ को लेकर भी आपके हॉस्पिटल में आना जाना चालू हो जाए। पर ये सिर्फ आना जाना ही होगा हॉस्पिटल में, और इसको आप लाइटली ना लें। कोई भी अगर ऐसी बीमारी डिटेक्ट हो तो आप तुरंत डॉक्टर के पास में जाके दिखाएं जरूर। और अगर यहाँ पे गुरु, अगर आपको लगता है कि आपका आलस बहुत बढ़ा रहा है, क्योंकि छठे घर में जब गुरु आता है तो फैट बढ़ता है, आलस बढ़ता है, काम करने का मन नहीं करता, मीठे का इंटेक बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि नीच की दृष्टि मतलब जो है सेकंड हाउस में पड़ रही है, तो मीठे के कारण आलस बढ़ना, बॉडी के अंदर फैट बढ़ना, और इसकी वजह से जो है कफ बढ़ेगा, कफ बढ़ेगा तो आपको बॉडी के अंदर आलस बहुत रहेगा। तो आलस नहीं करना, धनु राशि वालों को अपना डेली रूटीन सबसे ज़्यादा अच्छा रखना है। अगर आपने ये कर लिया तो आपका दसवां घर मतलब स्टेटस, करियर, नेम, फेम में बढ़ोतरी और धन सेविंग, सबसे अच्छा तो सेविंग यहाँ पे मुझे दिख, दिखने को मिल रही है। तो ये धनु लग्न वालों के लिए है। फिर अब हम बात करते हैं मकर लग्न वालों के लिए। मकर लग्न वालों के लिए गुरु का गोचर जो है वो उनके पंचम भाव से हो रहा है। आ, संतान का भाव है, आपकी बुद्धि का दिखाता है, आपकी मंत्र जाप की जो शक्ति है, आपके सॉल्यूशन बहुत लंबे समय से अगर आप कोई प्रॉब्लम में फंसे हुए हो और उसका सॉल्यूशन नहीं मिल रहा अगर आपको, तो ये बहुत अच्छा समय है। आप कोई भी अगर अब किसी से आप सॉल्यूशन लेने जाएंगे तो आपको राइट मतलब राइट आदमी मिलेगा, राइट पर्सन मिलेगा, आपको वो सॉल्यूशन काम भी करेंगे। और बहुत समय से अगर आपके बच्चे परेशान चल रहे हैं, चाहे अपने हेल्थ को लेकर, क्योंकि अगर हो सकता है आपके बच्चों को कोई स्टमक अगर कोई इशू हो, पेट से संबंधित कोई बीमारी चल रही हो, तो इस टाइम पे वो क्योर हो जाएगी। आपके बच्चे अगर पढ़ाई में कुछ इधर उधर हो रहे हो तो ये समय बहुत अच्छा है। उनका एडमिशन कराने का समय बहुत अच्छा है। अगर वो School में जा रहे हैं, College में जा रहे हैं, हायर स्टडीज़ के लिए जा रहे हैं, तो ये तेरह महीने आपके बच्चों के लिए बहुत अच्छा रहेगा मकर लग्न वालों के लिए। और बच्चों के साथ में आप काफ़ी अच्छा टाइम भी स्पेंड करेंगे। यहाँ पर बच्चों के लिए आप हो सकता है कुछ नई एक्टिविटीज़ या तो आप बच्चों के साथ में ज्वाइन करें, उनका इन्वॉल्वमेंट हो, और हो सके तो आप अपने बच्चों के साथ में काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड करें। उससे ओवरऑल आपकी भाग्य में वृद्धि होगी, क्योंकि जुपिटर यहाँ पे नाइन्थ नाइन्थ हाउस को भी दिख रहा है, आपके लग्न को भी देख रहा है। आप ओवरऑल पॉजिटिव रहेंगे, आपको मंदिरों में आना जाना बहुत रहेगा, आप धार्मिक जगहों पे जाओगे और ये सारी एक्टिविटीज आपकी लाइफ के अंदर एक नई ऊर्जा, एक नई पॉजिटिविटी लेकर आएगी। हो सके तो विष्णु की चैंटिंग आप जरूर करिए, विष्णु सहस्त्रनाम आप पढ़िए, विष्णु के मंदिर में जाइए। और अगर ये बारह साल बाद आएगा वापस, पहले बारह साल बाद आया था, तो बहुत अच्छा समय है। अगर आप बारह ज्योतिर्लिंग करना अब से स्टार्ट करें तो बहुत अच्छा रहेगा, भाग्य में बहुत वृद्धि होगी, आपके दर्शन, आपकी यात्राएं बहुत अच्छी सक्सेसफुल रहेगी, अच्छी तरीके से आपको दर्शन होंगे, आने के बाद में भी आप काफ़ी पॉजिटिव फील करेंगे। और हो सके तो अपने बच्चों को जरूर लेकर जाएं, बच्चों के भाग्य के लिए भी ये समय बहुत पॉजिटिव रहेगा। बच्चों को ऐसी प्रैक्टिस करवाएं कि वो मंदिर जाना चालू करें, या कोई भी मंत्र चैंटिंग बच्चों को आप इस टाइम पे इनिशिएट कराएं उनके आगे फ्यूचर के लिए, क्योंकि फिफ्थ हाउस फ्यूचर हाउस को भी दिखाता है, तो उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं कुंभ लगन वालों के लिए। उनका जो गोचर है वो फोर्थ हाउस से हो रहा है। तो फोर्थ हाउस में शुक्र की राशि में गुरु का गोचर बहुत बढ़िया है और ये ये भी डिपेंड करता है, मैं ये सिर्फ बोलूँगी बहुत बढ़िया है। अगर गुरु अच्छी पोजीशन में है और शुक्र अच्छी पोजीशन में है तो नो डाउट आपके पास में प्रॉपर्टी की वृद्धि होगी। आप व्हीकल भी खरीद सकते हैं, दो में से एक चीज पक्का होगी। अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो अपने व्हीकल को थोड़ा सा डिले कर दीजिएगा, पहले प्रॉपर्टी पे आप अपना फोकस रखिएगा। बहुत अच्छा समय, घर के अंदर एक पॉजिटिविटी रहेगी। घर का वास्तु अगर आप करवाना चाहते हैं तो ये बहुत अच्छा समय रहेगा। आपको कोई अच्छा वास्तु वाला मिल सकता है जो आपके घर की एनर्जीज को चेंज करे और आपके घर के अंदर काफ़ी पॉजिटिविटी आए। और जितना हो सके घर के अंदर आप येलो कलर अभी ऐड करें, स्पेशली साउथ वेस्ट के अंदर ऐड करें, नॉर्थ ईस्ट को अपने क्लीन करें, लाइट करें, वहाँ पे समय व्यतीत करें। एक विष्णु भगवान की सुंदर सी पेंटिंग आप अपने नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में लगाएं, आप देखिए आपके घर के अंदर बहुत पॉजिटिविटी आएगी। बहुत ही शुभ समय है आप लोगों के लिए। ये सारी एक्टिविटीज वास्तु से रिलेटेड, घर रिनोवेशन, घर के अंदर डेकोरेशन, घर के अंदर थोड़े से कलर आप ऐड करिए, बहुत अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। अब हम बात करते हैं, आ, आपका मकर हो गया, कुंभ हो गया, मीन राशि वालों के लिए। तो मीन राशि वालों के लिए ये जो गोचर है ये थर्ड हाउस से हो रहा है। थर्ड हाउस में आ, शुक्र की राशि में आपका गुरु आ रहा है। तो पहली बात तो आपकी काफ़ी अच्छी लग्जूरियस जर्नीज होने वाली है। आप काफ़ी सारी यात्राएं करेंगे और काफ़ी सुख सुविधाओं के साथ में करेंगे। हो सकता है आपकी सिबलिंग्स के साथ में, कोई फीमेल सिबलिंग्स के साथ में आपकी यात्राएं हो। और अगर आप कोई फूड का काम, कोई खाने पीने का काम इनिशिएट करना चाहते हैं, शुरुआत करना चाहते हैं, काफ़ी समय से सोच रहे हैं, तो तीसरा घर इनिशिएशंस का है, स्टार्टिंग का है किसी भी काम का, तो बहुत अच्छा समय आप कर सकते हैं। ज्वेलरी से रिलेटेड कोई भी काम करना चाह रहे हैं आप बिल्कुल कर सकते हैं इस टाइम के अंदर। ज्वेलरी हो गया, फूड हो गया, फाइनेंस सेक्टर में अगर आप एंटर करना चाहते हैं बहुत अच्छा समय है। फाइनेंस से रिलेटेड आप सोशल मीडिया का कोई भी काम करना चाहते हैं बहुत अच्छा समय है, आप जरूर से शुरुआत करिए, बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि थर्ड हाउस पूरी तरीके से आपके करेज, आपके पराक्रम को दिखा रहा है। ऑल्दो तीसरे घर में जो गुरु है वो मरण कारण होता है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे इसको पॉजिटिव ही गोचर मानूंगी, क्योंकि गोचर चीजों को इनिशिएट करके चला जाता है। अगर आपके चार्ट में आ, महादशा पॉजिटिव चल रही है, क्योंकि महादशा मेजर चीज है, पावरफुल चीज है, मतलब देने वाली जो चीजें होती है ना वो सिर्फ महादशा के पास ही होती है। महादशा का पॉजिटिव होना बहुत जरूरी है। अगर ना नेगेटिव महादशा चल रही है तो गोचर इतने ज़्यादा अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाते, या गोचर के रिजल्ट आपको इतने अच्छे दिख नहीं पाते। अगर महादशा बहुत अच्छी चल रही है तो गोचर के रिजल्ट बहुत जल्दी जल्दी आते हैं, वो आपको फटाफट से जो भी फ्रूट्स देने होते हैं, जो भी फल देने होते हैं, वो फटाफट से दे के जाते हैं। और यहाँ पे हो सकता है आप कोई गुरु का उपदेश सुनना चालू कर दें, क्योंकि थर्ड हाउस जो है वो उपदेशों का भी है। तो आप कोई हो सकता है आप ऑनलाइन ही, जैसे कोई प्रेमानंद जी महाराज हो गए, ऐसे आप उन लोगों से बड़े अट्रैक्ट हो जाएं और उनके उपदेश आप सुनने लग जाएं, या जो भी इस तरह के जो स्पिरिचुअल गुरु हैं उनके साथ में आपका कोई कनेक्शन बैठ जाए और उसकी वजह से, वो सुनने की वजह से, वो पॉजिटिविटी लेने की वजह से, क्योंकि जब आप पॉजिटिव चीज़ें सुनते हो तो आपका माइंड बदलता है, आपके एक्शन बदलते हैं। तो थर्ड हाउस एक्शन है, उसके जस्ट अपोजिट नाइन्थ हाउस है, तो आपका भाग्य बदलेगा। तो अगर आप ऐसे कोई भी डिस्कोर्सेज सुनते हैं, ऐसे कोई भी कोर्सेज अटेंड करते हैं जो स्पिरिचुअलिटी से कनेक्टेड है, आपके लिए बहुत अच्छा है। हो सकता है आप छोटी-छोटी यात्राएं करें, ऐसे कोर्सेज करें, ऐसी जगहों पर जाएं जिससे आपका भाग्य जरूर से बदलेगा। धन्यवाद।